Case of pica. Now we will discuss the case of a client जिसको पीका का प्रॉब्लम था और हम देखेंगे कि जो उसके सिम्टम्स हैं वो किस तरीके से मैनिफेस्ट होती हैं। So it is the case of an Indian girl, she is like fourteen years old और उसको जिस वक्त हॉस्पिटल लाया गया तो उसको मेनली एबनॉर्मल एब्डोमिनल जो था वो डिस्ट्रेस फील हो रहा था, कॉन्स्टिपेशन फील हो रही थी और उसको क्रैम्प्स और पेन जो थी वो फील हो रही थी। अब बेसिकली उस क्लाइंट के साथ जो हिस्ट्री थी वो ये थी कि वो मड को जो है वो यूज़ कर रही थी। अब जैसे हमने ये चीज़ देखी थी डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया के अंदर कि बहुत दफ़ा क्लाइंट जो हैं वो किसी और मेडिकल कंडीशन के लिए आते हैं, बट वी आइडेंटिफाइड कि उसको प्रॉब्लम जो है वो पीका का है। उस वो अपनी मदर के साथ और अंकल के साथ बेसिकली हॉस्पिटल आई थी और उसके बारे में जिस वक्त इंफॉर्मेशन ली गई तो उसकी मदर ने ये रिपोर्ट किया कि वो सिर्फ़ और सिर्फ सॉइल ही नहीं बल्कि फ्लोर के ऊपर कोई भी चीज़ जो पड़ी होती थी वो उसको जो है वो उठाकर खा लेती थी। ठीक है, अब आ, ये चीज़ उसने बताया कि स्टार्ट हुई थी उसकी अर्ली चाइल्डहुड में और जब दो साल तक वो बच्ची जो है आ, वो ये एक्टिविटी जो है वो करती रही, लेकिन ये रिड्यूस होने के साथ साथ वक्त के ये बढ़ती गई, ये इंक्रीज़ होती गई। जबकि उसकी मदर का कहना ये था कि जो बाकी उसकी एज फॉलोज़ थे उन्होंने आ, मिट्टी खाना छोड़ दी थी। ठीक है, तो दिस इज़ समथिंग कि जो वीना का आ, ये करेक्टरिस्टिक्स था कि वो आ, ऐसा सब्सटेंस यूज़ कर रही थी जिसकी कोई न्यूट्रिशनल वैल्यू नहीं थी, वो बढ़ता चला गया रादर देन के विद एज के साथ वो ख़त्म होना शुरू हो जाता। और उन्होंने ये भी चीज़ रिपोर्ट की कि मोस्टली जो फैमिली मेम्बर थे उन्होंने कभी उसको रोका भी नहीं, उसको मना भी नहीं किया और वो यूजुअली जो मड थी वो जाकर घर के बैक साइड से जो थी वो खाती थी और उसका जो सिंगल डे में फूड सब्सटेंस इनटेक था वो 200 ग्राम्स था पर डे। ठीक है, तो अगर आप यहाँ से देखें तो आपको ये पता चलेगा कि जो वीना है उसके अंदर जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो पूरे हैं डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया के, जिसके अंदर हमारे पास मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है वो एटलीस्ट वन मंथ है। ठीक है कि वन मंथ से जो कोई क्लाइंट है वो ऐसा सब्सटेंस यूज़ कर रहा हो जिसमें किसी किस्म की न्यूट्रिशन वैल्यू ना हो। ठीक है, जबकि इस बच्ची का जो टाइम पीरियड था that is more than one month. इसके साथ साथ आ, हमने ये भी देखा कि जो वो सब्सटेंस यूज़ कर रही थी आ, वो in the early age that is used by everyone in the village और उसके बाद वो सिर्फ उसके अंदर जो है वो बिहेवियर रह गया, जबकि बाकी सब बच्चे जो थे उन्होंने उस चीज़ को छोड़ दिया। सो इट इज़ समथिंग कि जब आपके पास पीका का क्लाइंट आएगा तो वो सर्टन टाइम मेडिकल हिस्ट्री के साथ आता है और जब मेडिकल हिस्ट्री को हम डिग आउट करते हैं कि ये प्रॉब्लम स्टार्ट कैसे हुआ तो उस वक़्त हमें पता चलता है कि under the root cause there is a problem of pica. Thank you.